नमस्कार दोस्तों, Study with Gyan Prakash में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज 5 मार्च है, आइए शुरू करते हैं आज के दैनिक रोजगार समाचार। देखिए फ्रेंड्स, सोशल मीडिया पर अगर आप हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं तब आप हमें Study with Gyan Prakash लिखकर सर्च करिए, और अगर आप ट्विटर पर हमें फॉलो नहीं करते हैं तो कर लीजिए, क्योंकि ट्विटर पर आपको सभी रोजगार संबंधी सूचनाएँ सबसे पहले शेयर की जाती हैं। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, चलते हैं पहली खबर पे। तो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्ती परीक्षाओं को रद्द करना सही। देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को पता होगा कि UPSSSC ने बीडीओ की जो परीक्षा थी 2018 वाली, उस परीक्षा को पुनः कराने के बारे में बात कही थी, लेकिन इस परीक्षा को यानी कि री एग्ज़ाम कराने के बारे में UPSSSC ने जो डिसीजन लिया था, इसको डबल बेंच में चुनौती दी गई थी। हालांकि डबल बेंच में भी चुनौती देने वाले जो अभ्यर्थी थे उनकी याचिका को राहत नहीं मिली है, याचिका रद्द कर दी गई है। तो यहाँ पर एक बात बिल्कुल कंफर्म हो गई है कि अब जो भर्ती आई थी ग्राम विकास अधिकारी की, ग्राम विकास अधिकारी और ग्राम पंचायत अधिकारी, समाज कल्याण पर्यवेक्षक की, तो इन पदों पर अब फिर से परीक्षा होगी और ये बात बिल्कुल सुनिश्चित हो चुकी है। तो अब आप लोग बिल्कुल भी अपने मन में कोई भी संशय ना रखें और आने वाले दिनों में यानी कि अप्रैल या मई में, अप्रैल में तो नहीं लेकिन मई में ये परीक्षा ज़रूर हो सकती है। हालांकि कैलेंडर के मुताबिक ये परीक्षा फरवरी में ही कराई जानी थी, लेकिन फ़िलहाल अभी जो लेटेस्ट अपडेट है उसके मुताबिक सरकार बनने के कुछ दिनों के बाद ही परीक्षा होगी, तो अप्रैल के लास्ट में या फिर मई में ये परीक्षा हो सकती है। खबर है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्ती परीक्षाओं को रद्द करने के मामले में दाखिल अपील पर याचियों को राहत नहीं मिली है और हाई कोर्ट ने एकल पीठ के फैसले को सही मानते हुए याचिका को खारिज कर दिया है। यह आदेश न्यायमूर्ति राजेश बिंदल और न्यायमूर्ति पीयूष अग्रवाल की खंडपीठ ने विकास तिवारी और अन्य की याचिका को खारिज करते हुए दिया है। तो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी और समाज कल्याण पर्यवेक्षक के पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा कराई गई थी, लेकिन परीक्षा में धांधली होने पर उसे हाई कोर्ट में चुनौती दी गई थी। मामले में सुनवाई करते हुए एकल पीठ ने 14 दिसंबर 2021 को अपने आदेश में भर्ती परीक्षा को रद्द कर दिया था। याचियों की ओर से एकल पीठ के फैसले को चुनौती दी गई थी। जो लोग सफल हुए थे उस परीक्षा के दौरान, उन लोगों ने इस मतलब कैंसिलेशन को चुनौती दी थी, लेकिन मामले में सुनवाई करते हुए मुख्य न्यायमूर्ति की खंडपीठ ने एकल पीठ के फैसले में कोई भी कमी नहीं पाई और उसे सही मानते हुए याचिका को खारिज कर दिया है। तो एक बात बिल्कुल स्पष्ट हो गई है कि अब ग्राम विकास अधिकारी की जो परीक्षा होगी, पुनः परीक्षा, वो शर्तियाँ होगी, तो अब आपके मन में कोई भी संशय नहीं रहना चाहिए। कोर्ट में याचियों के अधिवक्ता ने तर्क दिया था कि मामले के तथ्यों से यह स्पष्ट है कि दागी उम्मीदवारों को आसानी से अलग किया जा सकता है। याची के अधिवक्ता ने अपने पक्ष में सचिन कुमार व अन्य बनाम दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के मामले में सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए आदेश का हवाला दिया था। कहा कि पूरे परिणाम को रद्द नहीं किया जाना चाहिए था। कहा कि आयोग का निर्णय जांच रिपोर्ट पर आधारित है।
जिसकी प्रति याचिकाकर्ताओं को भी नहीं दी गई थी। अभी तक फाइनल रिपोर्ट नहीं दी गई है। तो प्रारंभिक जांच रिपोर्ट में निष्कर्ष केवल प्रथम दृष्टया है, इसलिए इस पर कोई निर्णय नहीं लिया जाना चाहिए था। फिलहाल अब यह बात बिल्कुल निश्चित हो चुकी है कि वीडियो की पुनः परीक्षा अब होगी, ठीक है, और इसको लेकर अब आपके मन में कोई भी संशय होना नहीं चाहिए। वहीं पर फ्रेंड्स, कल रात को ही मैंने आपको अपडेट कर दिया था कि एमटीएस पेपर वन में कुल चौवालीस हज़ार छः सौ अस्सी अभ्यर्थी सफल हुए हैं। तो MTS multitasking staff non technical 2020 के पेपर वन का परिणाम शुक्रवार को घोषित कर दिया गया। अनारक्षित 18,480, ओबीसी में 11,600, ईडब्ल्यूएस के तीस हज़ार तीन हज़ार सत्तर, एससी के तीन हज़ार पाँच सौ नब्बे और एसटी के दो हज़ार नौ सौ अस्सी समेत कुल चौवालीस हज़ार छः सौ अस्सी अभ्यर्थियों को पेपर टू के लिए क्वालिफाई कराया गया है। पेपर टू का कार्यक्रम वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। अंतिम उत्तर कुंजी 14 मार्च को आयोग की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी और सफल और असफल अभ्यर्थियों के अंक भी 14 मार्च से 13 अप्रैल तक वेबसाइट पर रहेंगे। और वहीं पर वहीं पर दोस्तों अगर बात करें हम यूपी पीसीएस के बारे में, तो यूपी पीसीएस का नोटिफिकेशन आने वाले एक दो दिनों में या दो तीन दिनों में कभी भी जारी हो सकता है। कुल मिला के देखा जाए तो लगभग 300 के आसपास इस बार पद रहेंगे। पदों की संख्या अधिक भी हो सकती है। इस बार सबसे अधिक चार वाले दो पद हैं। तो एक पद जो कि एसडीएम का होता है, आप जानते ही हैं एसडीएम यह पद कितना गरिमामयी पद होता है, तो इसके लिए इस बार केवल 39 पद हैं अभी। और इसी के साथ डिप्टी एसपी का जो पद होता है फ्रेंड्स, तो इसके लिए अभी पदों की संख्या कितनी है, 93 है, ठीक है। और कुल मिला के 300 से अधिक पदों पर यह विज्ञप्ति जारी हो सकती है। तो आपको बिल्कुल भी कोताही नहीं बरतनी है, अब आपको अपनी तैयारी में सीरियसली लग जाना चाहिए। हालांकि इसी चैनल पर आपको यूपी पीसीएस के लिए डेली प्रैक्टिस सेट अवेलेबल करवाए जाते हैं, लेकिन बहुत कम लोग अभी उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मात्र एक हज़ार डेढ़ हज़ार लोग ही आते हैं। लेकिन मैं, मुझे लगता है कि जो लोग सीरियस हैं वो लोग तैयारी में लग चुके हैं। आगे बढ़ते हैं और अगली खबर है कि परिणाम के तीन माह बाद भी उत्तर कुंजी का पता नहीं। बात यहाँ पर हो रही है यूपी पीसीएस 2021 परीक्षा के बारे में। जैसा कि आप, आप सभी लोग जानते हैं कि 2 मार्च को 2019 और 2020 पीसीएस प्री के लिए जो फाइनल आंसर की जारी की गई है उस पर अभ्यर्थी संतुष्ट नहीं है। मामला कोर्ट में भी जा सकता है, क्योंकि कुछ ऐसे प्रश्नों को डिलीट किया गया जिन प्रश्नों पर कोई भी मतलब ऑब्जेक्शन नहीं था और उनको जो है क्लियर कट सही माना जा सकता था, तो ऐसे प्रश्नों को भी डिलीट किया गया। तो यहाँ पर अभी जो 2021 की जो परीक्षा हुई उसकी जो फाइनल आंसर की है, हालांकि एक आती है ना आंसर की, आंसर की आने के बाद ऑब्जेक्शन लिए गए थे, लेकिन फाइनल आंसर की अभी नहीं आई है। तो इसको लेकर जो बयान आया है आयोग की ओर से वो ये है कि उत्तर कुंजी में तकनीकी व्यवधान से कुछ विलंब हुआ है, लेकिन भविष्य में परीक्षा की शुचिता, वैधानिकता और अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए समय के अंदर उत्तर कुंजी जारी की जाएगी। लेकिन इसी के साथ यह भी सवाल खड़ा है कि 1 दिसंबर को घोषित पीसीएस 2021 की प्रारंभिक परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी करने में कौन सा तकनीकी तकनीकी व्यवधान है।
प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे का कहना है कि गुमराह करने के उद्देश्य से उत्तर कुंजी जारी करने में आनाकानी हो रही है। आप जानते ही हैं 2019 और 2020 में जो उत्तर कुंजी जारी की गई है उसमें बड़ी संख्या में प्रश्नों को गलत पाया गया। तो हो सकता है किसी के मद्देनजर 2021 की जो उत्तर कुंजी है उसको जारी करने में आयोग आनाकानी कर रहा हो। और यहाँ पर पीसीएस परीक्षा के प्रश्नों को लेकर विवाद हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक है। आयोग ने कोर्ट के आदेश पर पीसीएस 2015 में पहली बार उत्तर कुंजी जारी की थी। इसके बाद पीसीएस 2015 में गलत प्रश्नों को लेकर याचिका दाखिल हुई जो आज भी कोर्ट में लंबित है। पीसीएस 2016 में गलत प्रश्नों को लेकर हाई कोर्ट ने परिणाम दोबारा जारी करने का आदेश दिया था। यह मामला सर्वोच्च न्यायालय में है। तो पीसीएस 2017 में गलत प्रश्नों को लेकर उच्च न्यायालय ने परिणाम दोबारा जारी करने का आदेश दिया। सर्वोच्च न्यायालय ने आयोग के पक्ष में निर्णय दिया। पीसीएस 2018 में आयोग ने संशोधित उत्तर कुंजी के स्थान पर हूबहू पहली उत्तर कुंजी जारी की थी। अभ्यर्थियों के न्यायालय जाने पर आयोग ने गलती सुधारी और उत्तर कुंजी जारी की। 2019, 2020 और 2021 के लिए भी याचिका दाखिल की गई, जिसकी सुनवाई इसी हफ्ते होनी है। पुनः कई प्रश्नों पर अभ्यर्थियों को आपत्ति है, जिसे लेकर अभ्यर्थी न्यायालय जाने को तैयार हैं। मतलब 2015 से लेकर अब तक जितनी बार भी उत्तर कुंजी जारी हुई, हर बार फाइनल आंसर की पर विवाद होता रहा। और 2021 की उत्तर कुंजी तो अब आयोग कह रहा है कि जाओ, जारी नहीं करेंगे। <laughs> एनीवे, अब देखिए, देखते हैं जो लोग पूर्वांचल विश्वविद्यालय में अपनी जो है स्नातक की पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए एक महत्वपूर्ण खबर है कि पूर्वांचल विश्वविद्यालय में हाल ही में अभी जो एक बैठक हुई है परीक्षा समिति की, उसमें डिसीजन ये लिया गया कि सभी महाविद्यालयों के जो पहले सेमेस्टर की परीक्षा है ये ओएमआर सीट पर होगी। समिति ने तय किया है कि परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रश्न ही पूछे जाएंगे और ये परीक्षाएं होली के बाद शुरू होंगी और पहले ये जो परीक्षाएं होनी थी ये 14 मार्च से स्टार्ट होनी थी। कुलपति प्रोफेसर निर्मला एस मौर्य की अध्यक्षता में शुक्रवार को परीक्षा समिति की कुलपति सभागार में हुई बैठक में समिति ने तय किया कि प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएं जो हैं ये ओएमआर सीट पर ही कराई जाएंगी। अभी बाकी की जो परीक्षाएं हैं यानी कि सेकेंड थर्ड के लिए जो परीक्षाएं होनी हैं और पीजी लेवल पर जो परीक्षाएं होनी हैं उसके बारे में अभी कोई डिसीजन नहीं आया है। जैसे कोई डिसीजन आता है हम आपको तुरंत इसके बारे में अपडेट करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं खासतौर से उत्तर प्रदेश में, तब अब आपको कमर कस लेनी चाहिए। उत्तर प्रदेश में चुनाव अपनी समाप्ति की ओर है, बहुत जल्दी आपको एक नई सरकार भी मिल जाएगी। प्रायमरी शिक्षक भर्ती के बारे में बात करें तो उत्तर प्रदेश में वर्तमान में पचास हज़ार से अधिक पदों पर एक नई शिक्षक भर्ती आ सकती है और इस बात की पूरी संभावना है कि सरकार बनने के कुछ महीनों के अंदर, देखो मैं तुरंत नहीं कहूँगा कि सरकार बनते ही अगले दिन वैकेंसी आ जाएगी, लेकिन 2022 में ही पचास हज़ार से अधिक पदों पर प्राइमरी शिक्षक भर्ती में वैकेंसीज आने की पूरी उम्मीद है। LT GRADE के लिए भी यूपीपीएससी ने भी आश्वस्त किया है कि उसे अधियाचन मिल चुका है। वर्तमान अधियाचन और पुरानी जो भर्ती हुई थी उसमें जो पद रिक्त रह गए थे, अगर उसको जोड़ा जाए तो 8000 से अधिक पदों पर LT GRADE के लिए वैकेंसी आएगी।
जूनियर शिक्षक भर्ती के अंतर्गत आप जानते ही हैं कि जो बेसिक शिक्षा परिषद के जूनियर स्कूल हैं उसमें तो किसी वैकेंसी के आने के बारे में कोई सूचना नहीं है, क्योंकि इसमें नियमावली में परिवर्तन कर दिया गया है। लेकिन फिलहाल एडेड जूनियर हाई स्कूल में इस वर्ष भी वैकेंसी आने की उम्मीद है। पदों की संख्या 4000 से 5000 के बीच में रह सकती है। वहीं पर TGT PGT 2022 के बारे में बात करें तो इसके बारे में भी न्यूज़ मिल रही है कि लगभग 10 से 15 हज़ार पदों के बीच में जो है वैकेंसी आएगी। और असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के बारे में भी आपको पता है कि 2002 पदों पर अभी इंटरव्यू चल रहे हैं, तो इंटरव्यू की प्रक्रिया पूरी होने के बाद असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती भी 2022 में आने की उम्मीद है, क्योंकि अभी बड़ी संख्या में पद रिक्त हैं। और इस भर्ती को UPSSSC ने दो पार्ट में पूरी करने की बात कही थी, तो पहला पार्ट लगभग कंप्लीट होने को है, इसके बाद सेकंड पार्ट के अंतर्गत विज्ञापन जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये कुछ जानकारी है जो कि अभी अभी जो है बिल्कुल सतही तौर से हमें मिल रही है। तो इसके बारे में जब भी कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी उसके बारे में हम आपको तुरंत सूचित करेंगे। और अगर बात करें इलाहाबाद विश्वविद्यालय और इससे संबद्ध महाविद्यालयों के बारे में, तो ऑनलाइन परीक्षाओं के लिए जमा हुई हज़ारों फॉर्म। तो फिलहाल न्यूज़ छोटी सी है कि ऑनलाइन परीक्षाओं के लिए फॉर्म जमा करने के लिए शुक्रवार को इलाहाबाद विश्वविद्यालय और संगठन महाविद्यालयों में छात्र छात्राओं की भीड़ उमड़ पड़ी। हज़ारों की संख्या में छात्र छात्राओं ने अपने आवेदन जमा किए हैं। फॉर्म जमा करने की लास्ट डेट 10 मार्च है। इसके बाद निर्णय लिया जाएगा कि परीक्षाएँ ऑनलाइन मोड में हों या फिर ऑफलाइन मोड में हों। तो ये हैं आज की पूरी अपडेट। और अगर ये सेशन आपको पसंद आया फ्रेंड्स, तब आप प्लीज़ वीडियो को लाइक भी किया करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी किया करें और अपनी स्टडी को आप बिल्कुल जारी रखें, क्योंकि एक बार समय चला गया तो फिर केवल पश्चाताप ही आपके हाथ आना है। Thank you so much.